हेलो दोस्तों, आप सभी के साथ बात करेंगे यहाँ पर एक शानदार कंपनी के बारे में जिसके अंदर निवेशक मल्टीबैगर रिटर्न कमा रहे हैं, वो भी खाली छः महीने में। मैं बात कर रहा हूँ यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के बारे में। इस कंपनी से तो रिटर्न जनरेट हो रहे हैं दोस्तों, उसी के साथ कंपनी बड़े प्लान लेकर आ गई है हज़ारों करोड़ के। तो क्या हो रहा है यहाँ पर यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में, वो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे एंड किस तरीके से आगे कंपनी ग्रो करेगी एंड हमें आउटपुट कैसे मिल सकते हो वो यहाँ पर हम देखते हैं। देखिए, छोटे शेयर के अंदर कोई बुराई नहीं है जब उसके फंडामेंटल एंड कंपनी को वैसा इन्वायरमेंट मिल जाए। और मैं आपको दिखाना चाहूँगा खास कर कर यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने देखिए छः महीने के अंदर दोस्तों यहाँ पर 116 प्रतिशत यानी मल्टी बैगर रिटर्न निवेशक को कमा कर दे दिया। ये रिटर्न देखकर आप चौंक जाएंगे। और यहाँ पर देखिए जो शेयर खाली छत्तीस रुपये पर चलता था वो आज अस्सी रुपये पर आ गया, वो भी इतने यहाँ पर प्रेशर वाले मार्केट में भी। मीन्स इस कंपनी में कोई ना कोई वैल्यूबल चीज़ें चल रही है। एंड दोस्तों यहाँ पर यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में म्यूचुअल फंड ने हज़ारों करोड़ों का पैसा लगा दिया, अभी ये दिसंबर महीने में लगा दिया है। तो आप समझ सकते हैं कि क्या यहाँ पर इसमें यूनिकनेस यहाँ पर जो दिखाई दे रही है उसका फ़ायदा लेने की कोशिश सभी कर रहे हैं। छोटा स्टॉक है मीन्स यहाँ पर कंपनी में कोई ग्रोथ नहीं, ऐसा हम समझ ही नहीं सकते। बिल्कुल ग्रोथ हो सकती है जब उसके लिए इन्वायरमेंट सही रहेगा। अभी वो इन्वायरमेंट कैसा है, कंपनी के डिसीजन वगैरह क्या है, ऑल अराउंड सभी चीज़ें यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं बात करूँगा देखिए न्यूज़ के बारे में जो आज यहाँ पर दिखाई देती है। जो यूनियन बैंक है उनके तरफ से एंड एक जो चेन्नई में जो ड्रोन होते हैं फार्मर के लिए खास कर कर जो बनाए जाते हैं उसका मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जो करती है उसका नाम यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों, दक्षिण यहाँ पर नाम है जो एक कंपनी है पूरी तरीके से ड्रोन का एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो मैन्युफैक्चरिंग करती है उनका और यूनियन बैंक का यहाँ पर एग्रीमेंट हुआ, वो भी जो फाइनेंस करने के लिए यूनियन बैंक फाइनेंस प्रोवाइड करेगी। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। और यहाँ पर देख सकते हैं तेरह जनवरी दो हज़ार तेईस आज की डिटेल्स है। अभी बात करेंगे नेक्स्ट न्यूज़ के बारे में जो सबसे इंपॉर्टेंट इस कंपनी के लिए है, जो हज़ारों करोड़ों के धमाके कर रही है। Union bank raise rupees three thousand five hundred crore rupees higher. यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए डिटेल थोड़ा अच्छे से अंडरस्टैंडिंग करना है, हायर क्यों किया है, क्या चल रहा है, पैसा कहाँ से आ रहा है। ICICI securities, Yes securities, J M finance, ये ऑल जो ब्रोकरेज फर्म है, हम कह सकते हैं कि investors इंडिया के, इनको बुलाया गया। अभी वो क्यों? क्योंकि देखिए ये यहाँ पर जो फंड रेज का जो फार्मूला यूज़ कर रही है यहाँ पर यूनियन बैंक, वो है देखिए क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बिडर के थ्रू, मीन्स क्यू आई बी लाकर ये कंपनी इतना सारा पैसा रेज कर रही है मार्केट से। इसलिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, बहुत बड़े धमाके की तैयारी तीन हज़ार से लेकर साढ़े तीन हज़ार तक करोड़ों का यहाँ पर एक कंपनी अच्छा खासा फंड रेज कर रही है। एंड इन जो यहाँ पर क्वार्टर थ्री के रिजल्ट की बात हो रही है उसमें तो बड़े धमाके करने की बात दिखाई देती है। तो आप नज़र रख सकते हैं दोस्तों। एंड मैं आपको अभी और इम्पोर्टेंट डिटेल की तरफ लेकर जाता हूँ जिसका फ़ायदा आगे आने वाले समय में ले सकते हैं। अभी दो न्यूज़ को कवर किया हमने, अब बात करेंगे आज क्या चल रहा था इस स्टॉक में। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के अंदर आप देखेंगे तो आज एक करोड़ बीस लाख क्वांटिटी का ट्रांजैक्शन हुआ और उसमें से इक्कीस लाख क्वांटिटीज़ खरीद कर निवेशक ने अपने पोर्टफोलियो में रख ली है। और आप यहाँ पर इसके रिजल्ट के बारे में डिटेल देखेंगे तो इसके डेट यहाँ पर दिए गए हैं। मैं आपको थोड़ा ऑफिशियल डिटेल भी बता देता हूँ क्या डेट है इनके रिजल्ट से रिलेटेड, वो भी देखते हैं। अपडेट्स यहाँ पर आ रहे हैं और आपको यहाँ पर अपडेट्स मैं बता भी देता हूँ। थोड़ा यहाँ पर इशू चल रहा है नेटवर्क का, बट नेक्स्ट यहाँ पर जो बाकी डिटेल देखने के बाद वो भी यहाँ पर हम डेट वगैरह भी चेक करेंगे। पहले मैं इसके अंदर के कुछ पॉइंट आपके आगे रखना चाहूँगा। इस कंपनी में यहाँ पर जो इतनी बड़ी गिरावट पहले से हमें देखने को मिली और अभी तेज़ी आ रही है, तेज़ी इसके अंदर इम्प्रूवमेंट हो रही है, बिजनेस बैंकिंग का बढ़ रहा है बोलकर आ रही है। और इसमें निगेटिव जो परफॉर्मेंस था पिछले काफ़ी समय से, ये स्टॉक ने यहाँ पर बड़ी जो ग्रोथ दिखाई नहीं, उसके पीछे रीज़न है देखिए ये गवर्नमेंट का stake, means president of India की तरफ होल्डिंग, मीन्स गवर्नमेंट के पास इनका स्टेक है पूरा अच्छा खासा, यानी कि कितना है देखिए। यहाँ पर दोस्तों हम जो यूनियन बैंक ऑफ इंडिया है उसकी शेयर होल्डिंग चेक करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। प्रमोटर का स्टेक देखेंगे तो कांस्टेंट है 83.49%। उसके बाद में आप यहाँ पर एफ I S का देख सकते हैं। एफ I S का स्टेक यहाँ पर जून क्वार्टर से बढ़ते हुए नजर आ रहा है। धीरे धीरे देखना यहाँ पर 1.13, 1.43, 1.62 मीन्स ये देखिए आगे के क्वार्टर्स है जून, सितंबर, दिसंबर। ऐसा मत समझना कि शेयर होल्डिंग कम हो रही है, बढ़ते जा रही है। थोड़ा शेयर होल्डिंग को चेक करने का भी तरीका आप यहाँ पर अच्छे से समझ सकते हैं। एंड ये D I S means India के डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल investor जो है उनका स्टेक देखिए जो 6.90 था, फिर वो 7.05 हो गया और फिर 8.39 हो गया। दिसंबर में बहुत बड़ा माल म्यूचुअल फंड वालों ने उठाया है, मीन्स ये जो डी I S है इसके अंदर के बड़े निवेशक ने अच्छी खासी खरीदारी कर ली है। तो आप ज़रूर दोस्तों यहाँ पर सोच सकते हैं यूनियन बैंक के बारे में जो डिटेल्स थे वो सभी मैंने आपके आगे रख दिए। अभी यहाँ पर हम इसके रिजल्ट के बारे में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर देख सकते देखिए यूनियन बैंक के जो रिजल्ट है उससे रिलेटेड यहाँ पर अनाउंसमेंट हमें देखने को मिलती है, वो है 20 तारीख को, 20 जनवरी 2023 को यहाँ पर यूनियन बैंक के रिजल्ट आने वाले हैं। तो be focus and be ready दोस्तों, आप यहाँ पर नज़र रखिए, बड़े कमाल के धमाके इन कंपनी में हो सकते हैं। रिजल्ट अच्छे आ गए तो बढ़िया कमाई आपकी यहाँ पर इन कंपनी से हो गई। Thank you so much.